हेलो, Content Creation के बारे में बताने जा रही हूँ मैं। तो जैसे कि टाइटल में आपको लिखा हुआ दिख रहा है, learn about the king of the digital world. तो कंटेंट जो है उसे हम मानते हैं कि वो जो डिजिटल वर्ल्ड है उसका किंग है। क्यों मानते हैं और कंटेंट एक्चुअली क्या होता है, वो सभी चीज़ें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो let's start. सबसे पहले हम इस पूरे वीडियो में क्या-क्या देखेंगे वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले है what is content, मतलब कंटेंट क्या होता है वो मैं आपको ब्रीफ में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। Then content is the king, क्यों उसे डिजिटल वर्ल्ड का किंग कहा जाता है वो एक्सप्लेन किया जाएगा। फिर कितने टाइप के कंटेंट्स होते हैं और उसमें क्या-क्या होता है वो सारी चीज़ें रहेगी। फिर किस तरीके से कौन सा कंटेंट आपको प्रॉफिट पहुंचाता है और उनमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल क्या होता है वो बताया जाएगा। और फिर आपको कौन सा Career Options आप चूज़ कर सकते हो वो सारे ऑप्शंस आपको बताए जाएंगे। चार ऑप्शंस यहाँ पर हैं। और उसके बाद अगर आप कुछ भी पूछना चाहें तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगी। So let's start with the what is content. Content को अगर हम एक डेफिनेशन के रूप में देखें तो सिंपली हमारे माइंड में जो भी थॉट्स है, ideas है, हमारे विचार होते हैं, वो हम किसी के भी साथ शेयर करना चाहते हैं तो उसे शेयर करने के लिए जिन शब्दों का उपयोग हम करते हैं वो कंटेंट कहलाता है। तो आप अच्छे तरीके से करो या बुरे तरीके से करो, आपकी बात लोगों को समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, वो सभी कंटेंट हैं। बट अगर हम इतने अच्छे से अपनी बात रख पाते हैं कि सामने वाले को वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाए तो वो बेस्ट कंटेंट कहलाता है। और बेस्ट कंटेंट ही मार्केट में ज़्यादा काम में आता है। इवन मार्केट में क्यों, अगर हम पर्सनल लाइफ में भी बात करें, लाइक मैं अभी आपको ये पीपीटी समझा रही हूँ, कंटेंट क्या होता है समझा रही हूँ, अगर मैं ये समझाने में फ़ेल हो जाती हूँ तो फिर मेरे कंटेंट बहुत लो क्वालिटी का है, और अगर मैं इसको समझाने में पास हो जाती हूँ तो ये अच्छी क्वालिटी का है। वैसे ही अगर हम जनरल वे में भी किसी से कोई बात कर रहे तो भी हम यही चाहेंगे कि सामने वाले को हमारी बात अच्छे से समझ में आ जाए। हम डे टू डे कम्युनिकेशन कर रहे हैं, आपके फ्रेंड ने आके आपसे कुछ पूछ लिया या आपकी मम्मा पूछ रही है आप क्या कर रहे हो आजकल, आपके आगे के प्लान क्या है, तो आप उसे एक्सप्लेन कर सको। इसके लिए हमें एक पर्सनल लेवल पे भी ज़रूरी होता है कि हमें अपना कंटेंट खुद का बनाना आता है या नहीं आता है। तो सिंपली चाहे आप सुबह गुड मॉर्निंग मैसेज किसी को एक अट्रैक्टिव सा बना के दे रहे हो तो भी वो आपका कंटेंट कहलाएगा। अगर आप अच्छे से बिजनेस के लिए कुछ प्रमोशनल कंटेंट कर रहे हो तो वो भी कंटेंट कहलाएगा। हर चीज़ जो शब्दों से जुड़ी है वो आपकी कंटेंट कहलाएगी। बट हम यहाँ जो बात करने जा रहे हैं, हम मेनली हम बात करेंगे उस कंटेंट की जिससे आप पैसे कमा सकते हो।
तो ऑब्वियसली यहाँ पे से दो तरीके के कंटेंट हैं, एक टेक्स्ट और एक ग्राफिक। टेक्स्ट इन सेंस, जैसे मैंने यहाँ पे पीपीटी में अभी आप देखोगे बहुत सारे शब्दों का उपयोग किया है, तो ये जो शब्दों से मिलके बनी है पीपीटी का ये कंटेंट है टेक्स्ट फॉर्मेट में। वैसे ही जहाँ मैंने अभी बीच में एक ग्राफिक भी यूज़ किया है जो इमेजेस के फॉर्मेट में होता है, वो कहलाता है ग्राफिक कंटेंट। उसके अंदर इमेजेस ज़्यादा होती है, वो खुद एक इमेज के फॉर्मेट में होता है, वो कहलाता है ग्राफिक कंटेंट। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट आ रहा है जो मैं समझा रही हूँ तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। आफ्टर दैट, कंटेंट को किंग क्यों कहा जाता है? जैसा कि मैंने कहा आपसे कि कंटेंट तभी बेस्ट कहलाएगा जब वो लोगों को समझ में आ जाए, लोग उससे अट्रैक्ट हो जाए या उससे इन्फ्लुएंस होए, वो इम्प्रेस हो जाए कि आपने क्या बोला है, बहुत अच्छा कहा है, जो भी कहा है वो उन्हें एकदम माइंड में बैठ गया है, वो आप जो मोटो के साथ में वो आइडिया शेयर कर रहे थे वो मोटो फुलफिल हो गया है। चाहे हो सकता है आप सिर्फ लोगों को अपनी बात समझाना चाहते हो, या हो सकता है आप अपने बिजनेस के प्रमोशन के साथ साथ ये चाहते हो कि लोग उस प्रोडक्ट और सर्विस को ख़रीदें, तो जो भी आपका मोटो रहा है वो मोटो अगर फुलफिल हो जाए तो ही वो आपका बेस्ट कंटेंट कहलाएगा। तो आज हम देखते हैं मार्केट में बहुत बहुत सारी कंपटीशन हो गई है। हर चीज़ के हम देखें तो ऑनलाइन एक ही प्रोडक्ट को सेल करने के लिए दस दस कंपनियां हैं। तो उन दस कंपनियों को कैसे, कौन सी कंपनी बेस्ट है ये बोला जाए, तो उन्हें क्या करना होता है, दस जब साथ में कॉम्पीट कर रहे तो हर कंपनी का मोटो ये है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को इम्प्रेस कर पाए, अट्रैक्ट कर पाए और इंगेज कर पाए। तो उसके लिए हमें कंटेंट की आवश्यकता पड़ती है। और जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म से ही कंपटीशन बढ़ी है, ये हम जब ऑनलाइन नहीं थे तब क्या होता था, हमारा जो लोकल मार्केट है, हमें हमारे एरिए में हमें बहुत अच्छे से सब जने जानते थे, हमें दूसरों को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। पर अब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो गया है, अब ऑडियंस बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है और हर ऑडियंस के पास बहुत सारे ऑप्शन हो गए हैं, क्योंकि अब वर्ल्ड वाइड आप कहीं से भी कुछ भी खरीद सकते हो। तो यहाँ पर कंटेंट की आवश्यकता सबसे ज़्यादा बढ़ जाती है। इसका सेकंड रीज़न क्या है, जब कंटेंट अच्छी क्वालिटी का होता है, आप लोगों को इम्प्रेस, अट्रैक्ट और इंगेज कर पाते हैं, तो आप लोगों के साथ अच्छी बॉन्ड क्रिएट कर पाते हैं और उससे आपके उनके साथ में रिलेशनशिप अच्छे होते हैं। ये सिर्फ बिज़नेस की ही बात नहीं है, आप रियल लाइफ में भी जो अपने रिलेटिव्स हैं उनसे अगर अच्छे शब्दों में, प्रभावी शब्दों में बात करोगे ना, तो बहुत अच्छे रिलेशनशिप बने रहेंगे। कई बार होता है कि आप किसी को कुछ कहते हो और वो उसका गलत मतलब निकाल लेते हैं और झगड़े हो जाते हैं हमारे, और फिर बाद में वर्ड क्या आता है, मुझे लगा था तू ऐसा कह रही थी या कह रहा था। तो वो जो लगा वाली कंडीशन होती है ना, वो हम अच्छे कंटेंट के साथ में रिमूव कर सकते हैं।
After that marketing can not happen without content. जैसे कि हमने कहा प्रमोशनल कंटेंट नहीं देंगे तो बिना उसके कोई मार्केटिंग नहीं कर सकता। अगर एक अट्रैक्टिव अच्छा सा मार्केटिंग के लिए हमने कंटेंट दिया है तभी कोई कैंपेन रन हो सकता है, अदरवाइज़ नहीं हो सकता। होप कि कंटेंट किंग क्यों है ये समझ में आ गया है आपको। इसके बाद टाइप्स की अगर बात करें तो बेसिकली हम चार टाइप में हम इसे मान सकते हैं, बट सिर्फ चार टाइप मानने के बाद उसके अंदर और भी बहुत सारे टाइप्स आते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो चार टाइप्स हमने लिए हैं उसको हम देखते हैं। सबसे पहला होता है इंटरटेनमेंट। इंटरटेनमेंट में क्या होता है, हमें सिर्फ ऑडियंस को इंगेज करना है, हमें लोगों से जुड़े रहना है। जैसे हम सोशल मीडिया पर वायरल पोस्ट देखते हैं, उसका काम क्या होता है, सिर्फ लोगों का मनोरंजन करना। तो ऐसी जो होती है वो इंटरटेनमेंट पोस्ट कहलाती है। उसके बाद है एजुकेट करना, जिसमें हम लोगों के साथ में इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। थर्ड पे है आपका इंस्पायर करना, मतलब लोगों को अट्रैक्ट करते हैं हम कि हमारी सर्विसेज या हमारे प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, आपको उसे परचेस करना चाहिए। सिर्फ इंस्पायर किया जाता है कि क्यों बहुत अच्छी चीज़ आपके उसमें क्या है, वो अच्छी चीज़ बताई जाती है। कहीं भी ये नहीं कहा जाता है कि आपको ख़रीदना ही है, सिर्फ आप अपनी गुड क्वालिटीज़ वहाँ पर दिखा देते हैं बहुत अच्छे रिव्यूज़ के थ्रू या आप किसी और वे में उसे अच्छे से एक्सप्लेन करते हो कि ये प्रोडक्ट है, इसमें ये ये बेनिफिट है, ये आपको बहुत अच्छा अचीवमेंट्स देगा, इस टाइप से कुछ चीज़ें आप बता देते हो, सिर्फ बताते हो। और एक फोर्थ वाला आता है जिसमें कन्विंस करना होता है। यहाँ आप strong facts and figures put up करते हो और लोगों को बताते हो कि अब आपको ये ख़रीद ही लेना चाहिए क्योंकि ये वाली कंडीशन यहाँ अप्लाई हो रही है। तो वो सिचुएशन आपकी इस तरह से चार में कन्वर्ट होती है। एक सिर्फ इंगेजमेंट करना है, एक लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना है, एक लोगों को इंस्पायर करना है, लोगों को अट्रैक्ट करना है कि ये सबसे अच्छी क्वालिटी है, और एक में सिर्फ कन्विंस करना है कि आपको ये ख़रीदना ही होगा अब। तो ये अलग-अलग मैंने चार टाइप बताए। उसके बाद आप देख सकते हो इन चारों वर्ड्स के साथ में एक एक ब्लॉक बने हुए हैं, उस ब्लॉक के अंदर कुछ कुछ और भी टाइप्स लिखे हुए हैं। तो इंटरटेनमेंट में ये जो ब्लॉक उसका इंटरटेनमेंट वाला है, उसमें जो नेम्स लिखे उतने तरह के कंटेंट्स वहाँ यूज़ कर सकते हो। Same as it is educated वाले ब्लॉक के अंदर कुछ नाम लिखे हुए हैं, उतने तरह के कंटेंट आप क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से मल्टीपल टाइप्स ऑफ कंटेंट इन चार कैटेगरी के अंदर आते हैं। अब इतने सारे टाइप के कंटेंट हैं तो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग कौन से हैं जिसमें हम सबसे ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, तो उसकी बात करते हैं। सबसे पहला आता है ब्लॉग्स, आर्टिकल और गेस्ट पोस्टिंग। जनरली जितनी भी वेबसाइट्स होती हैं जो किसी तरह की सेलिंग कर रही होती है ऑनलाइन या अपने प्रोडक्ट की लिस्टिंग कर रही होती है, तो हर कंपनी जो ऑनलाइन है वो अपनी खुद की कुछ वेबसाइट चलाती है। तो उन्हीं वेबसाइट्स पर कुछ इंफॉर्मेशन बेस्ड ब्लॉग्स या आर्टिकल्स लिखे जाते हैं और वही आर्टिकल्स अगर कहीं और पोस्ट किए जाते हैं तो वो गेस्ट पोस्टिंग कहलाती है। तो सबसे ज़्यादा डिमांड में ब्लॉग्स, आर्टिकल्स और गेस्ट पोस्टिंग होती है, क्योंकि ऑडियंस से ना सिर्फ इन ब्लॉग्स, आर्टिकल या गेस्ट पोस्टिंग के थ्रू जुड़ा जाता है, उन्हें इन्फॉर्म किया जाता है कि अगर वो ये सर्विसेज ख़रीदते हैं तो उन्हें क्या बेनिफिट होता है, उन्हें ख़रीदते समय क्या चीज़ ध्यान रखनी चाहिए, क्या नहीं रखना चाहिए, और इससे रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम उनसे शेयर करते हैं ताकि उन्हें हमारी प्रोडक्ट और सर्विसेज के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त हो सके। Same as it is web pages इसके बाद में चालू होते हैं। वेब पेजेस को इसके बाद में क्यों रखा है? हमारे पास बहुत सारी वेबसाइट्स होती ज़रूर हैं, पर वेबसाइट एक बार बन गई, उसके पेजेस एक बार अपलोड हो गए तो उसमें बार बार चेंजेस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट ब्लॉग्स और आर्टिकल्स क्या होता है, फ्रिक्वेंटली हर सप्ताह में एक बार या रोज़ एक आर्टिकल पोस्ट करने की नीड होती ही होती है। एटलीस्ट आपको सेवन डेज़ में एक ब्लॉग या आर्टिकल तो पोस्ट करके रखना ही होता है, तभी आपकी डिजिटल मार्केटिंग और एसईओ के नॉर्म्स क्लियर हो पाते हैं। तो वेब पेजेस जो होते हैं वो तो एक ही बार बन गए, उसके बाद हमें बार बार उसमें कंटेंट अपडेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए वो कम प्रॉफिटेबल होता है। बट वेबसाइट्स you know कि दिन में हर बार कितने बिजनेसेस स्टार्ट होते रहते हैं, तो हमें वेब पेजेस भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में मिल जाते हैं लिखने के लिए, बट आर्टिकल्स से कम होते हैं। इसके बाद है एकेडमिक। एकेडमिक के भी कुछ नॉर्म्स होते हैं कि पर्टिकुलरली हमें किस ऑर्गेनाइजेशन के लिए लिख रहे हैं, उसके लिए लिखना आता है कि नहीं, और एक एकेडमिक जिस क्लास के लिए हम लिख रहे हैं उस क्लास का कंटेंट लिखने जितनी कैपेबिलिटी हमारी है कि नहीं। अगर हम एक एमबीए का असाइनमेंट लिखने जा रहे हैं और हम सिर्फ बीकॉम पास हैं तो हम एमबीए का असाइनमेंट नहीं लिख पाएंगे। तो सेम वे में एकेडमिक का कंटेंट लिखने की हमारे पास क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, प्लस जिस कंट्री के लिए या जिस सिटी के लिए लिख रहे वहाँ का नॉलेज आपको है कि नहीं, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। आफ्टर दैट यूट्यूब स्क्रिप्ट्स होती है, जिसमें आपको ऑडियंस में ध्यान रखना होगा कि वो उस वीडियो को देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं, तो आपकी जो स्क्रिप्ट होगी वो उसके अकॉर्डिंग होगी। इसके बाद स्टोरी राइटिंग, न्यूज़ राइटिंग और स्क्रिप्ट राइटिंग। स्क्रिप्ट यहाँ पे जैसे यूट्यूब की है वैसे ही डिफरेंट स्क्रिप्ट्स हो सकती है। हो सकता है कोई ड्रामा कर रहा है उसकी स्क्रिप्ट हो, किसी की वेब सीरीज़ हो उसकी स्क्रिप्ट हो, ऐसे बहुत सारी तरीके की स्क्रिप्ट्स होती है।
After that career options की अगर हम बात करें तो आप फ्रीलांस Content Writer, मतलब घर बैठे Content Writer का काम कर सकते हो। ये पार्ट टाइम जॉब होती है और फ्रीलांसर में बेनिफिट ये होता है कि आप क्लाइंट को बोलो कि मैं चौबीस घंटे में ये काम कर दूंगा, तो उसके बाद ये आपके ऊपर है कि आप कौन से चौबीस घंटे में से कौन से घंटे काम करना चाहते हो। वो आपसे आके नहीं कहेगा कि आपको सुबह करना है या शाम को करना है। आपने उससे चौबीस घंटे मांगे हैं, उस चौबीस घंटे में आपकी फैसिलिटी के हिसाब से आप कर सकते हो। आप जब कंफर्टेबल हो, आप मॉर्निंग आवर्स में कंफर्टेबल हो मॉर्निंग आवर्स में लिखिए, नाइट में आप कंफर्टेबल है नाइट में लिखिए, डे टाइम में फ्री है डे टाइम में लिखिए। वो पूरा आपके ऊपर डिपेंड हो जाता है कि आपको क्या अच्छा लगता है, कौन से टाइम पे आप काम कर सकते हो। फ्रीलांसर में ये बेनिफिट एक होता है। प्लस सेकंड बेनिफिट ये होता है कि आप एक साथ चार पांच कंपनीज़ के लिए काम कर सकते हो। Even more than ten companies, fifteen companies, fifty companies के लिए आप एज अ Content Writer काम कर सकते हो। वहाँ कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है कि आप हमारे साथ काम कर रहे हो तो किसी और के साथ नहीं करोगे। बस ये है कि जिससे आपने जितना डेडलाइन लिया है उतने डेडलाइन में आप उसे काम करके दे दो, अदरवाइज़ आपका ही रेपुटेशन बिगड़ेगा। After that content writer for an organisation, तो आपको किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ में टाई अप करना है, मीन्स कॉन्टेक्ट बनाना होता है। जैसे हम देखते हैं फिजिकली आप जाके भी कर सकते हो, ऑनलाइन भी कर सकते हो। जस्ट एक ऑर्गेनाइजेशन से कॉन्ट्रैक्ट करना होगा कि आप सिर्फ उसी के लिए काम करोगे, किसी और के लिए नहीं। और उस ऑर्गेनाइजेशन के फिक्स्ड नाइन आवर्स होंगे, उन नाइन आवर्स के लिए आपको वहाँ पे काम करना होगा। प्लस ये सैलरी बेस्ड होगा। जो फ्रीलांसर्स होता है वो प्रोजेक्ट बेस्ड होते हैं, तो आपको अगर लग रहा है कि मैं अभी किसी और का प्रोजेक्ट कर रही हूँ, नहीं कर सकती हूँ काम, तो आप इसमें मना भी कर सकते हो कि मैं अभी ये वाला प्रोजेक्ट नहीं ले सकती हूँ। बट जो ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड होता है वो सैलरी बेस्ड होता है। यहाँ आपको महीने का जितना काम असाइन होता है वो पूरा करना होगा, तभी आपको सैलरी मिलेगी। अगर आपको टारगेट दिया है कि आपको रोज़ टू थाउजेंड वर्ड्स करना ही है तो आपको करना ही होगा, अगर नहीं करोगे तो सैलरी कट हो सकती है। After that content marketer. Content marketer in sense, अगर आप खुद कंटेंट नहीं लिखते हो तो आप बिजनेस जो दूसरे हैं उन्हें कन्विंस कर सकते हो कि आप हमसे कंटेंट लीजिए, आप उनसे रिक्वायरमेंट ले लो और फिर अपने पास जो दूसरे Content Writers हैं या आप किसी Content Writer से टाइप कर लीजिए, उस Content Writer को आप ये रिक्वायरमेंट फॉरवर्ड कर दीजिए, वो आपकी रिक्वायरमेंट फुलफिल करके दे देगा। आपको जस्ट वही कंटेंट अपने क्लाइंट को देना है। जो इनवॉइस आपका राइटर जनरेट करेगा वो इनवॉइस आप क्लाइंट को दे सकते हैं। वो इनवॉइस क्लियर होने के बाद टेन परसेंट कमीशन आपका हो जाएगा। Same as it is अगर आपसे ये तीनों काम नहीं हो रहे तो चौथा आपके पास एक और ऑप्शन है कि हम Content Creation के सेशंस लेते हैं, जिसमें अभी जो मैंने आपको टाइप्स बताए वो सारे टाइप्स भी हम सिखाते हैं, प्लस आपको बताते हैं कि कैसे आपको किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप चाहते हो कि एज अ Content Marketer काम करना चाहते हो तो किस टाइप से आप क्लाइंट के साथ पिचिंग कर सकते हैं, किस टाइप से अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, कहाँ से आप जॉब करते हैं तो प्रोजेक्ट्स उठा सकते हैं, फ्रीलांसर के लिए आप अलग-अलग कहाँ से प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं, कितनी कंपनीज के साथ एक साथ काम कर सकते हैं, कौन सा टाइप आपके लिए बेस्ट होगा। क्योंकि ये सेशन पूरे दो महीने के होते हैं और दो महीने हम आपको अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं कि किस कैटेगरी में आप कंटेंट सबसे अच्छा लिख रहे हो। हो सकता है सारे टाइप्स अच्छे नहीं कर सकते हो आप, क्योंकि जैसे मैंने कहा एकेडमिक के लिए अलग स्किल्स चाहिए रहती है, <clears throat> स्टोरी स्क्रिप्ट के लिए अलग चाहिए रहती है, तो हर चीज़ के लिए स्किल्स अलग-अलग चाहिए होती है। तो इट्स अप टू यू कि हम दो महीने के सेशन में चेक करते हैं कि आपकी स्किल्स कितनी ज़्यादा अच्छी है, आप क्या-क्या कर सकते हो क्या नहीं, और उसके बेसिस में आपको दो महीने बाद हम गाइड करते हैं कि आपको अपना खुद का बिजनेस कैसे स्टार्ट कर लेना चाहिए, या फिर आप किस तरीके से फ्रीलांसर काम कर सकते हो या हमारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर सकते हो। वो पूरा आपको गाइड करके आपका कैरियर सेटअप किया जाता है। तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप इसको सेशंस को प्रमोट भी कर सकते हैं। कुछ और क्यूरी हो तो मुझे मैसेज कर दीजिएगा। Thank you.